Hello friends, my name is Mahima, स्वागत करती हूँ मैं आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में एनालाइज करने वाले हैं कि NIFTY 50 और Bank Nifty कल एक्सपायरी के दिन किस तरह से मूवमेंट दिखा सकते हैं और कौन-कौन से लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं, अप साइड के लिए हो या फिर डाउन साइड के लिए। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जो मेरा टेलीग्राम चैनल है अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं learning पर्पज से तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, अ, क्योंकि लाइव मार्केट में कोई मैं कॉल पुट नहीं प्रोवाइड करती हूँ फ्रेंड्स। जो इंपॉर्टेंट लेवल्स निकल कर आते हैं, स्ट्रॉन्ग लेवल्स जो मुझे नजर आते हैं NIFTY 50 Bank Nifty के, वो मैं पोस्ट करती हूँ। तो सारी चीज़ें learning पर्पस होती है फ्रेंड, तो अगर आप अपनी learning को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो चैनल से जुड़े रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना एनालिसिस। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर हम Bank Nifty की। तो देखिए फ्रेंड, मार्केट यहाँ गैप अप ओपन हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद ये रुक नहीं पाया और कल मैंने एक लेवल दिया था thirty nine thousand seven ninety का लेवल। अगर इसके ऊपर निकलता, क्लोजिंग दे देता, तभी हम यहाँ पर अपसाइड का ट्रेड प्लान करते। लेकिन देखिए फर्स्ट कैंडल यहाँ पर कौन सी बनी, न्यूट्रल कैंडल, डोजी कैंडल। अब यहाँ पर अगर इसका हाई ब्रेक होता तब हम यहाँ पर अपसाइड का ट्रेड प्लान करते और या, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, लो ब्रेक हुआ। लो ब्रेक हुआ प्लस फिफ्टी एम ए था, फिफ्टी एम ए के नीचे मार्केट ने निकलना स्टार्ट किया। और देखिए मार्केट का जो सिनेरियो है अभी भी क्या है, डाउन है। कल भी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर अपसाइड का ट्रेड हमारे लिए थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। और देखिए प्राइस एक्शन वाइज मार्केट यहाँ पर क्या हुआ, डाउन आया, डाउन आया, लो कहाँ पर बनाया, कल का देखिए ये लो था, इस लो को ब्रेक किया। एक लेवल मैंने आपको दिया था कि यहाँ पर अगर ये लेवल ब्रेक होता है और डाउन आता है ये प्राइस बनाते हुए, तो यहाँ पर हमें जो टारगेट देखने को मिल सकता है तो thirty nine, thirty eight thousand nine forty का लेवल। देखिए मार्केट ने एग्जैक्ट उसी लेवल से क्या किया, सपोर्ट लिया। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि कल किस तरह से यहाँ पर हमें ट्रेड को प्लान करना है। इसको मैं यहाँ पर रिमूव कर देती हूँ, एक सेकेंड, इसको रिमूव करती हूँ। तो हमारे पास जो इंपॉर्टेंट लेवल्स निकल कर आए हैं thirty nine thousand one eighty का इस, ये हमारे पास रेजिस्टेंस हो गया, डाउन साइड से जो सपोर्ट है thirty eight thousand nine forty का लेवल। अगर कल यहाँ पर मार्केट ओपन हो जाता है, अगर इस रेंज के अंदर ओपन होता है, ओपन होने के बाद अगर इसको ब्रेक करेगा तो देखिए फ्रेंड अभी भी क्या है कि अप साइड का सिनेरियो यहाँ पर नहीं बन पा रहा है। अप साइड के लिए ट्रेड हमारे लिए बहुत ज़्यादा रिस्की है। अप साइड का ट्रेड हम जो प्लान करेंगे वो हम इस लेवल के ऊपर thirty nine thousand eight hundred के ऊपर जब तक मार्केट नहीं निकलता तब तक हम यहाँ पर अप साइड का सेफ ट्रेड प्लान नहीं कर सकते, क्योंकि जब भी यहाँ पर आया है हमें फॉल देखने को मिला। देखिए यहाँ पर आया हमें फॉल देखने को मिला। अब मार्केट यहाँ गैप अप ओपन हुआ, गैप अप ओपन होने के बाद देखिए रुक नहीं पाया और फिर से हमें फॉल देखने को मिला है। तो अगर यहाँ से मूवमेंट दिखाता है अप साइड के लिए तो अप साइड काफ़ी ज़्यादा रिस्की होगा। अप साइड के लिए जो हम सेफ ट्रेड प्लान करेंगे वो हम करेंगे thirty nine thousand eight hundred के ऊपर। अगर यहाँ पर ओपन होने के बाद अगर ये मूव करता है डाउन साइड के लिए, अगर यहाँ पर ओपन हो जाता है कुछ टाइम रुकने के बाद अगर इस लेवल को ब्रेक कर देता है thirty eight thousand nine forty का लेवल ब्रेक करते ब्रेक करता है और इसको रिटेस्ट करता है, तो हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो ये लेवल अगर ब्रेक होता है, चलिए यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं कौन कौन से लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो जो फर्स्ट टारगेट होगा, कल ही मैंने आपको बताया था कि एक टारगेट हमारे पास है thirty eight thousand eight forty का लेवल।
देखिए अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो यहाँ पर एक छोटा सा टारगेट है, यहाँ पर हम इसको मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास ये लेवल होगा, ये लेवल होगा। अगर ये ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट यहाँ पर जो हम लेकर चलेंगे वो हम लेकर चलेंगे यहाँ पर ये लेवल, यहाँ पर ये thirty eight thousand six ninety का लेवल, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। अगर ये ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट यहाँ हम लेकर चलेंगे। चलिए सारी चीज़ें मैं मार्क कर देती हूँ। यहाँ पर हमारे पास ये लेवल thirty eight thousand five hundred का लेवल, तो ये टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं। इसको रीसेट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, आपको लेवल टू लेवल वर्क करना है। अगर यहाँ पर ओपन हो जाता है उस लेवल को ब्रेक करेगा तो आपको यहाँ पर प्राइस एक्शन देखना है और plus level to level work करना है। चलिए यहाँ पर प्राइस लेवल लगा देती हूँ। ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। अगर ये ब्रेक हुआ नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर हमारे पास ये लेवल होगा, और अगर ये ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर thirty eight thousand five hundred का लेवल भी देखने को मिल सकता है Bank Nifty में। अप साइड का ट्रेड हम प्लान नहीं करेंगे, काफ़ी ज़्यादा रिस्की लग रहा है। अगर यहाँ से मूवमेंट दिखाता भी है तो देखिए, अगर ये मूवमेंट दिखाता है प्राइस एक्शन बनाते हुए मूव करेगा तो देखिए एक हमारे पास ये हर्डल बन सकता है। यहाँ पर आप ट्रेड को इस लेवल तक ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। Thirty nine thousand four fifty के आसपास का लेवल, इसको मैं मार्क कर देती हूँ। अगर आप यहाँ पर रिस्क लेना चाहते हैं तो देखिए ये लेवल हमारे पास है, क्योंकि यहाँ से बड़ा फॉल आया हुआ है तो इसको ध्यान रखेगा। प्लस फिफ्टी एम ए भी अगर प्राइस बनाते हुए मूव करता है तो यहाँ से फिर से रिजेक्शन को फेस कर सकता है और मूवमेंट दिखा सकता है डाउन साइड के लिए। चलिए अब हम अपने लेवल्स को कंफर्म कर लेते हैं। तो हम कौन सा टूल यूज़ करते हैं, फिब रिट्रेसमेंट टूल। तो आज का हाई और लो मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर हमने मार्क किया ये हाई और यहाँ पर हमने ये मार्क किया लो। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा लेवल है 0.5 का कौन सा लेवल है, thirty nine thousand four twenty nine का लेवल, और जो हमने अभी लेवल निकाला है thirty nine thousand four fifty का लेवल। प्राइस एक्शन वाइज भी हमारा लेवल है और यहाँ पर फिर रिट्रेसमेंट टूल के अकॉर्डिंग भी हमारा लेवल है 0.5 का लेवल। तो अगर ये मूवमेंट दिखाता है अप साइड के लिए तो ध्यान रखेगा, अगर यहाँ से ये मूव करता है अप साइड के लिए तो यहाँ से रिजेक्शन फेस कर सकता है और फिर से डाउन साइड का मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। अगर इसके ऊपर निकलता है, यहाँ पर सपोर्ट बना लेता है, तब हम यहाँ पर अप साइड का एक छोटा ट्रेड प्लान कर सकते हैं। सारी चीज़ें आपको लेकर चलनी है, आपको अपना एसएल भी देखना है और यहाँ पर प्राइस एक्शन भी देखते हुए जाना है, क्योंकि कल एक्सपायरी का दिन है। तो फ्रेंड ये था एनालिसिस Bank Nifty के लिए। चलिए हम देख लेते हैं स्टॉक्स। तो फ्रेंड यहाँ पर सबसे पहला जो हमारा स्टॉक है वो है H D F C bank. H D F C bank देखिए एक रेंज के अंदर मूव कर रहा था। अब यहाँ पर इसने क्या किया, ब्रेक ब्रेक डाउन किया, यानी इस लेवल को ब्रेक किया, ये सपोर्ट का लेवल था, ब्रेक किया और देखिए किस तरह से मूवमेंट हमें डाउन साइड देखने को मिला। अब यहाँ पर इसने क्या किया, सपोर्ट लिया हुआ है। अगर कल 1536 का लेवल ब्रेक कर देता है तब आप यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। जो टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं, टारगेट होगा 1528 का लेवल, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर ये ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 1520 का लेवल भी देखने को मिल सकता है। अभी जिस तरह से यहाँ पर इसने क्या क्या सपोर्ट बनाया हुआ है, अगर ये मूवमेंट दिखाता है अप साइड के लिए तो अप साइड यहाँ पर जो हमें टारगेट देखने को मिल सकता है वो होगा 1559 का लेवल, इस लेवल तक टारगेट दिखा सकता है। प्लस ध्यान रखिएगा फिफ्टी एम ए भी है, अगर ये मूवमेंट दिखाता है अप साइड तो फिफ्टी एम ए से रिजेक्शन को फेस कर सकता है और फिर से डाउन साइड का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। अब हम बात करें यहाँ पर अपना नेक्स्ट नेक्स्ट स्टॉक, वो है हमारा कोटक बैंक। कोटक बैंक देखिए इसने क्या किया, गैप अप ओपन किया। गैप अप ओपन होने के बाद प्राइस बनाते हुए मूव किया अप साइड, उसके बाद डाउन आया और यहाँ पर इसने प्राइस बनाते हुए मूवमेंट दिखाया डाउन साइड के लिए। सपोर्ट कहाँ पर लिया है, 1662 के लेवल पर। अगर कल ये ब्रेक हो जाता है, ब्रेक होने के बाद मूव करता है डाउन साइड के लिए, तो देखिए इसका ये जो गैप है, ये गैप हमारा फिल हो सकता है, तो हम टारगेट लेकर चलेंगे 1652 का लेवल, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर ये ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट यहाँ पर फिर हम 1647 का लेवल भी देख सकते हैं कोटक बैंक में। अगर ये मूवमेंट दिखाता है अप साइड के लिए, तो देखिए अप साइड के लिए थोड़ा सा ट्रेड हमारे लिए सेफ नहीं रहेगा, क्योंकि देखिए 50 एम ए भी है और प्राइसिंग यहाँ पर अभी क्या बना हुआ है डाउन साइड के लिए, तो इन सारी चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट स्टॉक। तो नेक्स्ट है हमारे पास एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक देखिए काफ़ी अच्छे सपोर्ट पर है और देखिए यहाँ पर इसने दो बार सपोर्ट लिया हुआ है इस लेवल पर। यहाँ से देखिए किस तरह से यहाँ पर फॉल आया, सपोर्ट बनाया 819 के लेवल पर और यहाँ से फिर से मूवमेंट दिखाया अप साइड, फिर से देखिए यहाँ पर डाउन आया, फिर से सपोर्ट लिया हुआ है अभी। अगर यहाँ से मूव करता है अप साइड के लिए आपको क्या देखना है, प्राइस एक्शन देखना है। प्राइस एक्शन बनाते हुए मूव करेगा अप साइड तो हमारे पास यहाँ पर फिर से एक एट हंड्रेड फोर्टी फाइव का लेवल देखने को मिल सकता है। अब ये कोई ज़रूरी नहीं कि कल ही यहाँ पर ये पूरा का पूरा टारगेट में देखने को मिला, हो सकता है यहाँ पर दो दिन भी लगे इस टारगेट के लिए, तो इन सारी चीज़ों को ध्यान रखेगा, क्योंकि फिफ्टी एम ए भी है, अगर मूवमेंट दिखाता है अप साइड तो फिफ्टी एम ए से फिर से रिजेक्शन को फेस कर सकता है और यहाँ से मूवमेंट दिखा सकता है डाउन साइड के लिए। तो डाउन साइड अगर ये मूव करता है और यहाँ पर 819 का लेवल ब्रेक कर देता है तो जो हमारे पास टारगेट होंगे तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर 814 का लेवल, ये हमारा छोटा सा टारगेट होगा। अगर ये ब्रेक करता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 808 का लेवल भी देखने को मिल सकता है एक्सिस बैंक में। चलिए देख लेते हैं हम यहाँ पर नेक्स्ट स्टॉक। तो नेक्स्ट है यहाँ पर एल एन टी। तो एल एन टी यहाँ देखिए ये सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है, यहाँ देखिए ये हमारे पास क्या है, सपोर्ट की ट्रेंड लाइन है। जब भी यहाँ पर आया इसने क्या किया है, सपोर्ट लिया है और मूवमेंट दिखाया अपसाइड के लिए। फर्स्ट टाइम यहाँ पर सपोर्ट लिया, अब गया डाउन आया, यहाँ पर देखिए फिर से क्या किया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके मूवमेंट दिखाया अपसाइड के लिए, फिर से डाउन आया है। डाउन आने के बाद देखिए सपोर्ट के लेवल के पास में ही और प्लस इसने क्या किया, डाउन आने के बाद एक रेंज बना ली है। अब यहाँ पर 50 एम ए भी है, 50 एम ए के ऊपर अभी यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ। अगर कल ये लेवल ब्रेक हो जाता है, लेवल क्या है हमारा 2170 का लेवल, अगर इसके नीचे निकलता है, क्लोजिंग दे देता है, रिटेस्ट करता है, तब आप यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। जो टारगेट हमें देखने को मिल सकता है वो हम टारगेट लेकर चलेंगे 2135 का लेवल, इस लेवल तक भी टारगेट हमें दिखा सकता है एल एन टी। अगर यहाँ से ब्रेकआउट करता है अप साइड के लिए तो अप साइड यहाँ पर 2186 का लेवल ब्रेक होगा, सपोर्ट बनाएगा, तभी हम यहाँ पर अप साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। जो टारगेट हमें देखने को मिल सकता है वो होगा 2213 का लेवल। तो इन सारे लेवल्स को ध्यान रखिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट स्टॉक। तो नेक्स्ट हमारे पास अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट काफ़ी अच्छा मूव कर रहा है अपसाइड के लिए। देखिए फिफ्टी एम ए पर क्या क्या इसने सपोर्ट लिया हुआ है, सपोर्ट बनाया है और मूवमेंट दिखाया है अपसाइड के लिए। तो अपसाइड यहाँ पर 367 का लेवल अगर कल ये ब्रेक कर देता है, सपोर्ट बना लेता है, तब आप यहाँ पर अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। जो टारगेट हमें देखने को मिल सकता है वो होगा 374 का लेवल, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक करेगा अपसाइड के लिए और प्राइस बनाते हुए मूव करेगा तो फिर यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट जो हमारे पास टारगेट होगा वो होगा 382 का लेवल। तो इस लेवल तक भी टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। अगर रिजेक्शन फेस करता है यहाँ से, अगर यहाँ पर रिजेक्शन फेस करता है तो सबसे पहली चीज़ की अभी हमारा जो फिफ्टी एम है वो नीचे है, अगर डाउन आएगा तो फिफ्टी एम ए से फिर से सपोर्ट ये ले सकता है और मूवमेंट फिर से दिखा सकता है अप साइड के लिए। तो डाउन साइड के लिए जो हमारी सेफ एंट्री बनेगी वो हमारे यहाँ पर बन सकती है 358 का लेवल। ये ब्रेक होगा, रिटेस्ट करेगा, तभी आप यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं अंबुजा सीमेंट में। तो फ्रेंड ये थे स्टॉक्स। चलिए हम देख लेते हैं NIFTY 50 को। सो फ्रेंड यहाँ पर हम बात करें NIFTY 50 की, तो देखिए Nifty 50 gap up open हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद फर्स्ट कैंडल का हाई ब्रेक नहीं कर पाया। 15 मिनट की ये कैंडल है, देखिए हाई ब्रेक नहीं हुआ, प्लस फिफ्टी एम ए था, फिफ्टी एम ए के ऊपर क्लोजिंग दी लेकिन रुक नहीं पाया और यहाँ से देखिए किस तरह से फॉल देखने को मिला। रिजेक्शन फेस किया बार बार और यहाँ से प्राइस बनाते हुए डाउन साइड का मूवमेंट दिखाया। लो कहाँ पर बनाया है 16,940 के लेवल पर। और देखिए कैंडल कौन सी मिली हमें यहाँ पर, हैमर कैंडल। अगर कल यहाँ पर ओपन हो जाता है, मूवमेंट दिखाता है अप साइड के लिए, तो देखिए फ्रेंड अप साइड आपको स्मॉल क्वांटिटी से वर्क करना है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि हमारा ट्रेंड अब क्या है, अभी भी डाउन है। तो अप साइड का जो हमारे पास सेफ जो ट्रेड बनेगा वो हमारा यहाँ पर बन सकता है इस लेवल के ऊपर। लेवल होगा हमारा 17,080 का लेवल, इसको मार्क कर देती हूँ 17,080 का लेवल, यहाँ पर ये लेवल, क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या किया था, मार्केट डाउन आया था प्राइस बनाते हुए, तो ये डाउन आने के बाद यहाँ से अप गया और फिर से यहाँ से रिजेक्शन को फेस किया और प्लस फिफ्टी एम ए भी है, तो ध्यान रखिएगा अगर मूवमेंट दिखा था अप साइड तो ये फिफ्टी एम ए इस लेवल तक आ सकता है और फिर से रिजेक्शन को फेस कर सकता है, यानी कि यहाँ से मार्केट मूव कर सकता है अप साइड। और यहाँ पर देखिए फिफ्टी एम ए भी है, तो अगर फिफ्टी एम ए यहाँ पर आ जाता है और फिर से रिजेक्शन को फेस करता है तो फिर से डाउन साइड का मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। अगर इस लेवल को ब्रेक कर देता है, ब्रेक करने के बाद सपोर्ट बनाएगा और प्लस फिफ्टी एम ए के ऊपर निकलेगा, तभी हम यहाँ पर सेफ ट्रेड प्लान कर सकते हैं अप साइड के लिए। फिलहाल अप साइड के लिए जो सेफ एंट्री हमारी बनेगी वो हमारी बन, बनेगी यहाँ पर, इसको यहाँ पर मार्क करती मार्क करती हूँ 17,190 का लेवल। जब तक ये ब्रेक नहीं होगा तब तक हम यहाँ पर अपसाइड का ट्रेड प्लान नहीं करेंगे, काफ़ी ज़्यादा रिस्की होगा, काम करेंगे भी तो स्मॉल क्वांटिटी से ही। तो ध्यान रखिएगा अगर मूवमेंट दिखाता है अपसाइड तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। इसको मैं रिमूव कर देती हूँ और यहाँ पर आपको जैसे कि लेवल थोड़ा क्लियर दिखाई दे, तो ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। यहाँ पर ये इसके ऊपर निकलता है तो जो नेक्स्ट टारगेट हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है, नेक्स्ट हम लेकर चलेंगे 17,147 के आसपास का लेवल, यहाँ पर हमारे पास ये लेवल। तो ये तीन टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं अप साइड के लिए। इसको मैं मार्क कर देती हूँ, यहाँ पर हमारे पास ये लेवल। अगर यहाँ पर मूव करता है डाउन साइड के लिए, अगर यहाँ पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद देखिए यहाँ पर मार्केट को कुछ देर रुकना चाहिए, रुक जाता है, उसके बाद इस लेवल को ब्रेक कर देता है। अगर प्राइस एक्शन जिस तरह से यहाँ पर बना हुआ इस तरह से प्राइस एक्शन बनता है तो हम यहाँ पर डाउन साइड का ट्रेड प्लान करेंगे। जो टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं, चलिए यहाँ पर हम टारगेट देख लेते हैं क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए ये लेवल ब्रेक होगा तो टारगेट जो हमें देखने को मिल सकते हैं, मार्क कर लेती हूँ। यहाँ पर हमारे पास जो फर्स्ट टारगेट निकल कर आएगा निकल कर आएगा वो होगा 16,877 का लेवल। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा डाउन साइड में। अगर ये ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर हम जो लेकर चलेंगे वो हम इस लेवल के आसपास का लेकर चलेंगे, लेवल होगा 16,820 का लेवल। ये दो टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं। अगर ये ब्रेक होगा तो लास्ट जो यहाँ पर यानी कि जो ये लो बना हुआ है इसको लेकर चलेंगे, लेवल होगा 16,750 के आसपास का लेवल। तो ये टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं NIFTY 50 में। इसको मैं मार्क कर देती हूँ। तो यहाँ पर ये हमारे पास फर्स्ट टारगेट होगा और ये अगर ब्रेक हुआ तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर हमारे पास ये लेवल।
तो ये थे अप साइड के टारगेट और ये थे डाउन साइड के लिए। चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पर फिर रिट्रेसमेंट टूल को लगाकर कि कौन सा लेवल हमारा 0.5 का लेवल है। यहाँ पर आज का हम हाई मार्क कर देते हैं और आज का यहाँ पर ये हम लो मार्क कर लेते हैं। तो देखिए 0.5 का लेवल कहाँ पर है, जो हमारा लेवल है 17,085 का लेवल और 0.5 का लेवल कहाँ पर है, 17,074 का लेवल, यानी कि हमारे लेवल के आसपास ही है 0.5 का लेवल भी। तो ध्यान रखिएगा प्लस फिफ्टी एम ए भी अगर इस लेवल को ब्रेक करेगा तभी हम यहाँ पर जो है एक अप साइड का छोटा ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। अगर आप ट्रेड प्लान करते भी हैं तो आपको अपना एसएल ज़रूर देख लेना है, क्योंकि यहाँ पर अगर मूव करेगा अप साइड तो यहाँ से रिजेक्शन फेस करके फिर से मार्केट यहाँ पर डाउन साइड का सिनेरियो दिखा सकता है। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा एनालिसिस NIFTY 50 और बैंक निफ्टी के लिए। अब देखते हैं मार्केट कल किस तरह से ओपन होता है, किस पॉइंट पर ओपन होता है, गैप अप ओपन होता है, फिर गैप डाउन ओपन होता है। जहां पर भी ओपन हो आपको वेट करना है प्राइस एक्शन बनने का या फिर लेवल का कि किस लेवल पर ओपन हुआ है और कौन सी कैंडल बन रही है, उसके अकॉर्डिंग ही वर्क करना है। और फ्रेंड देखिए, वीडियो पसंद आया करे वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो और जो भी आपके सवाल हैं उन्हें कमेंट बॉक्स में ज़रूर किया करो। तो फ्रेंड इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक friends good bye and thanks for watching.